आपने एक सिस्टम को फॉलो करना है, इन्वेस्ट करना है पैसा, क्योंकि आने वाली तो बीजेपी ही है। तो म्यूचुअल फंड वाले लोग ये अच्छे से जानते हैं कि इंडिया में ग्रोथ अब एक थर्ड फेज में एक अलग होगा, इसलिए ये रीज़न है लास्ट फ्यू ईयर्स में पीएसयू सेक्टर बहुत तेज़ी से बूम कर रहा है, क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ से इंटरलिंक्ड हैं, कुछ चीज़ें मोदी जी से इंटरलिंक हैं। Hi friends, this is pankaj Bhardwaj. तो आज मैं आया हूँ आपके लिए इलेक्शन का फुल प्रूफ, वो रामायण कथा जो हर बार इलेक्शन पे होती है। तो इलेक्शन में हम लोगों को करना क्या है, देखो इससे पहले बहुत सारे लोगों ने इस तरीके का वीडियो बनाया होगा, लेकिन आज आपको जो मैं एनालाइजिंग दिखाने वाला हूँ it's purely based on their experience, right. कोई मैंने वो नहीं देखा, बैठ के बहुत सारे इलेक्शंस को देखा है और समझा है, राइट। इलेक्शन में सबसे पहले सबसे मेन चीज़ क्या होती है, सुनो ध्यान से सुनना मेरी बात। ये इलेक्शन की मैं आप लोगों को स्लाइड में शेयर कर दूंगा, गूगल ड्राइव का लिंक इसी कमेंट में कर दूंगा ताकि आप लोग इसको अच्छे से पढ़ सको, ठीक है। इलेक्शन में होता क्या है, है ना, बिफोर इलेक्शन और आफ्टर इलेक्शन। इसमें क्या होता है, trader की क्या लैंग्वेज है, वो क्या सोचते हैं, right. Everyone is thinking about कि बीजेपी 300 प्लस आएंगे and they want market should go up. तो नॉर्मल पब्लिक चाहती है मार्केट ऊपर जाए, राइट। बट सेकंड, मार्केट की क्या लैंग्वेज है वो भी समझना पड़ेगा। तो market saying that something is very unexpected, ठीक है। Market moving before the election, why two weeks before, इसके पीछे एक गणित है और एक लॉजिक है। तो आइए समझते हैं उस गणित और लॉजिक को। 2019 में भी ऐसा ही हुआ था, 15 अप्रैल से 15 मई के बीच में 11,800 से 11,600 तक बाजार आया, उसके बाद वन साइड रैली ऊपर, आफ्टर थ्री मंथ्स मार्केट crashed. 2014 में भी इसी तरीके का हुआ था, मार्केट 6850 से नीचे आया और 15 दिन पहले मार्केट मूव किया और लास्ट 8 टू 9 डेज रैली ऊपर, result after three months market made new high. अब 24 का सिनेरियो में क्या है, 24 के सिनेरियो में सेम लाइक 2014 की तरीके से है। पहले 7-8 दिन डाउन किया, फिर 9-10 दिन कंटिन्यू किया। तो one thing is very sure कि मार्केट में 2014 रिपीट होगा। पहले तो ये समझ लो, कंफर्म ये समझ लो कि 2014 रिपीट होगा। अब यहां से समझते हैं इलेक्शन डे वाले दिन क्या करना है और इलेक्शन के बाद क्या करना है, राइट। ये कुछ डेटा है, अगर आप, आप इस डेटा को देखोगे तो एफ आई आई कंटिन्यूस क्या कर रहा है। 2019 में भी लास्ट 3 मंथ्स में उन्होंने क्या किया था, प्लस फिर माइनस, उसके बाद मार्केट ऊपर चला गया। ऐसे ही 2014 का डेटा देखो, 2014 का डेटा में प्लस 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 ही करे जा रहे थे एफ I Is का सारा, और यहाँ पे डी I Is का, मैं डी I Is को ज़्यादा कुछ अहमियत नहीं देता हूँ, just because of D I Is में म्यूचुअल फंड है, और you know very well कि मैंने आपको बताया था म्यूचुअल फंड वालों की मजबूरी है, क्योंकि आप लोग जो सिप करते हो उसको पैसा डालना मैंडेटरी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं दूंगा, I will go for the with the flow of F I. अब करंट ईयर में क्या कर रहा है देखो, करंट ईयर में अप्रैल में मार्केट में शॉर्ट पोजीशन किया हुआ था, मार्च में किया हुआ था, टिल डेट अप्रैल तक, इधर देखो अप्रैल तक, बट अपोजिट साइड में देखो लास्ट टाइम जब हो रहा था अपोजिट साइड में तो ये लोग इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं थे, but why they are activate. अभी ये डेटा, ये एफ आई से हमेशा कम ही परचेज करते हैं, लेकिन this time they moved up. तो क्या समझे, समथिंग इज वेरी अनएक्सपेक्टेड, जो कि मार्केट में बड़े प्लेयर के थ्रू गेम घुमाया जाएगा। बड़ा प्लेयर मतलब डी आई आई, जो हम लोगों के पैसे को मैनेज करते हैं, जिसमें एल आई सी है, जिसमें बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स भी हैं, राइट। तो इस तरीके के ये प्लेयर्स का जो मानना है वेरी अनएक्सपेक्टेड है, ये लोग माइनस की तरफ सोच रहे हैं, ये तो लोग प्लस की तरफ सोच रहे हैं, तो समथिंग इज़ वेरी फिशी, ये दो लोगों के बीच में लड़ाई हो रहा है। तो ध्यान रखना एक बात कि इंडिया में डी आई आईज का जिस तरीके से पोजीशन बन रहा है, वो लोग मार्केट को नीचे तो जाने नहीं देंगे, नीचे जाएगा तो म्यूचुअल फंड भी फंसेगा। तो इससे ये साफ-साफ जाहिर होता है कि इंडियन लोगों का पैसा यहाँ पर लगा हुआ है, और before the election lot of parties giving the funds to mutual funds कि आगे डेवलपमेंट होने वाला है, हमारे पास इस तरीके का स्ट्रक्चर है, हमारे पास इस तरीके का स्ट्रक्चर है। तो म्यूचुअल फंड वाले लोग ये अच्छे से जानते हैं कि इंडिया में ग्रोथ अब एक थर्ड फेज में एक अलग होगा। तो हम समझेंगे कि किस तरीके से होगा, कैसे होगा, क्यों हमने डिसाइड किया कि मार्केट उसके बाद एक नए फेस में जाने वाला है। मैंने पहले भी बताया था 2014 के बाद मार्केट का एक अलग सिनेरियो था, तो आज फिर बता रहा हूं 2014 के इलेक्शन के बाद मार्केट का एक अलग सिनेरियो होगा, सेम लाइक अ 2014। चलिए समझते हैं, ठीक है। अब देखिए लॉजिक क्या है इसके पीछे, वो समझते हैं। मीडिया में आकर अमित शाह सर ने बोला, एक स्टेटमेंट गिवन दी, 4 जून के बाद मार्केट देखना। क्यों?
उसके बाद एक एक्सक्लूसिव वीडियो में मोदी जी ने स्पेशली बोला 4 जून के बाद मार्केट देखना, और स्पेसिफिकली एक स्टॉक के बारे में बताया HAL with profit figure. क्यों? इससे पहले क्या इन लोगों को कभी पता नहीं था कि कौन सी कंपनी की क्या फिगर है, लेकिन एग्जैक्टली वो फिगर बताया गया, right. Third structure is very similar to 2014, by default मैंने इसको 2019 लिख दिया है, ठीक है। 2014 के साथ ये स्ट्रक्चर मिलता जुलता है जो इस वक्त हो रहा है सारा सिनेरियो। तो समझते हैं कि हमें अब करना क्या चाहिए, राइट। तो लॉजिक मैंने आपको दे दिया है कि अगर इन लोगों को मार्केट में इतना कॉन्फिडेंस आ रहा है तो समझो इन लोगों के पास कुछ तो है, ठीक है। तो आप समझेंगे कि ये होगा क्या। तो कॉमन सेंस क्या लगाना है मार्केट में, हमें हमें कॉमन सेंस के ऊपर काम करना है, राइट। बीजेपी अगर 370 प्लस आती है market will go up, but जिस दिन रिजल्ट डे होगा उस दिन 9:45 के बाद बाजार नहीं चलेगा, पैनिक सिनेरियो आ जाएगा। पहले तो ये समझ लो। दोनों केस में मैं बताऊंगा, अगर बीजेपी 350 से नीचे आती है, ध्यान से सुनना, उनकी सीट्स की बात कर रहे हैं, या मेजोरिटी में नहीं आती है, ठीक है, 350, तो अगर 350 के नीचे आता है तो लोगों का एक्सेप्टेशन क्या था कि 370 प्लस या 400 आए, तो 350 आए तो ये करेगा नेगेटिव का काम, तो उस सेम डे में यहां पे भी पैनिक होगा। और अगर 350 सीट आई तो ध्यान रखना panic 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 till 9:45 तक से लेके दस बज के पंद्रह मिनट तक पैनिक होगा। अगर मैं कुछ भी बाय करने की सोचूंगा तो उसके बाद सोचूंगा। अगर बाजार खुलते ही पैनिक होना स्टार्ट हुआ तो मैं पैनिक पैनिक करके स्टार्ट करूंगा, राइट। लेकिन दूसरी साइड में मैं जो बोल रहा हूं, बाजार अगर अप साइड खुला, बाजार अगर अप साइड खुला तो मैक्सिमम मैं 9:45 तक ही बाजार को ऊपर देखूंगा, उसके बाद पैनिक। ये ध्यान रखना गाइज। ये जो मैं आप, आप लोगों को मैंने एक पूरा होल सिनेरियो बताया है रिजल्ट वाले डे में क्या करना है, ये मैंने वीडियो नंबर 16-17 में भी बताया था इलेक्शन डे पे, इसीलिए वो वीडियो मैंने हाइड किया हुआ था क्योंकि मैं जानता था कि बहुत सारे लोग इसको कॉपी करेंगे इलेक्शन के पास आने पे। तो वीडियो का कंटेंट भी अब मैं इसके बाद शो करूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में आप इस चीज़ को आई होप अच्छे से समझ गए होंगे कि 370 प्लस आएगा तो क्या करना है, 350 आया तो क्या करना है, राइट। तो चलते हैं अगले स्टेप पे। तो ये तो जान लिया अब क्या होगा, ठीक है। तो 2014-13 के बाद जो मार्केट में एक अलग स्ट्रक्चर हुआ वही होगा। कहां कहां पर बूम आएगा, EV and manufacture units, infrastructure और आपका एनबीएफसी। मेरा मेन फोकस यहां और यहां रहेगा, और ये कैसे इनसे लिंक्ड है ये मैं अभी आपको इस पूरी स्लाइड के थ्रू समझाऊंगा। और ये एक बहुत अच्छा रिजल्ट एनालाइजिंग के साथ साथ आपको एक fundamental analysis की मार्केट में आप अपना पैसा कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं जिस तरीके से आज आपको बताने वाला हूँ, पूरे मार्केट में, पूरे यूट्यूब पर आप इस तरीके की वीडियो ढूंढ लेना, you will not find this type of video for finding the investment कि कौन कैसे किस तरीके से लिंक्ड होता है हर एक चीज़। तो अपॉर्चुनिटी कहाँ आएगी? सपोज अगर बीजेपी चाहे 350 आए, चाहे 370 आए, चाहे 400 आए, आपने एक सिस्टम को फॉलो करना है, इन्वेस्ट करना है पैसा, क्योंकि आने वाली तो बीजेपी ही है। अगर जो लोग ये बोल रहे नहीं आया नहीं आया तो घबराना नहीं है आपने, बाजार एक महीने बाद वापस से हो जाएगा। अगर मेजोरिटी में नहीं आया तो, लेकिन सरकार बीजेपी की ही बनेगी, ये डैम श्योर है, ठीक है। और जिसकी सरकार उसी का काम, ध्यान रखना, ये मोदी सरकार है, ये मिलाएगी, लेकिन राज सिर्फ इन्हीं लोगों का चलेगा और थॉट प्रोसेस सिर्फ इन्हीं लोगों का चलेगा। तो चलिए समझाता हूं आपको कि कैसे ये लोग मार्केट से आपको हेल्प करेंगे पैसा बनाने में, राइट। तो अब हम समझते हैं कि इस पूरी इलेक्शन की विनिंग के बाद अपॉर्चुनिटी कहाँ आएगी, राइट। सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या-क्या आता है हमारा? इंफ्रास्ट्रक्चर में हमारा आता है रेलवे, रोड, एयरपोर्ट और कम्युनिकेशन, राइट। ऐसे ही हमारा पावर में, रिन्यूएबल एनर्जी में, पीएसयू बैंक में, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में ये कंपोनेंट्स जो बनाते हैं, मैं समझाऊंगा इसको ध्यान से, इस पॉइंट को समझना है। Electric vehicle and charging station वाले में, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफेंस। तो राइट, आप लोग इस चीज़ को भली भांति ध्यान से समझना और जो मैं अभी बता रहा हूँ उसको वीडियो को भगा कर नहीं देखना, स्लो मोड में देखना है। This is very important content for you for investing your money. आपको किसी के पास नहीं जाना, आपको इजीली पता चल जाएगा कि मार्केट में किस तरीके से आपको अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। चलो समझते हैं सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर में railway stock, right, railway sector पर हम लोगों ने इसलिए फोकस किया है क्योंकि मोदी सरकार ने अपने मैनिफेस्टो में बताया था कि वो लोग 5000 kilometre per year railway track लगाएंगे और बहुत सारी नई ट्रेन्स को लेकर आएंगे, एडिशनल्स को, और हज़ार करोड़ रुपए नेक्स्ट फाइव इयर्स में वो लोग खर्च करेंगे। और उसके साथ साथ निर्मला सीतारमन मैम ने बोला था कि 400 new Vande Bharat on budget day पे कि हम लोग इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, बहुत सारे फीचर्स के साथ वो लोग इस चीज़ को लॉन्च करने वाले हैं, लाइक अ स्लीपर और लाइक अ रिक्लाइनर चेयर वाला जो भी होता है ट्रेन्स में, तो उस तरीके से, राइट। तो आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि किस तरीके से ये लोग लोगों ने डिज़ाइन किया हुआ है। इसके साथ साथ वाईफाई जैसी सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड करने के के प्लान में हैं। तो मोदी सरकार ने बाय 2030 यानी 2030 तक इन सारे प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करने का बोला हुआ है। इसके साथ साथ हम लोग समझेंगे कि हमें कौन से स्टॉक्स में पैसा लगाना चाहिए। आईआरएफसी इंडियन रेलवे को लोन्स प्रोवाइड करती है, IRCON, RVNL, IRCTC, Jupiter, Titagarh wagon. Railway infrastructure में आप लोगों को ये सब स्टॉक्स पे फोकस रखना है, specially IRFC and RVNL, specially इन दोनों से शेयर्स में मैं आइज रखूंगा बहुत ज़बरदस्त आगे आने वाले टाइम में। मैं बताऊंगा, एक आने वाली वीडियोस में बताऊंगा कि इन शेयर्स की किस तरीके की मोनोपोली है मार्केट में। तो चलो चलते हैं अब रोड नेटवर्क की तरफ। You know very well Nitin Gadkari ji बहुत तेज़ी से इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम कर रहे हैं रोड के। तो उन्होंने ये डिसाइड किया है कि इकतालीस हज़ार किलोमीटर का ये लोग नेशनल हाईवे बनाएंगे, जिसमें ये लोग पंद्रह हज़ार किलोमीटर का हाई स्पीड वाला एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर्स के थ्रू करेंगे ये काम। और इसमें ये लोग टोटल मिला के साढ़े उन्नीस लाख करोड़ के प्रोजेक्ट को सेंक्शन करेंगे। इस पूरे प्रोजेक्ट्स के साथ साथ कौन सी कंपनियां जुड़ी हुई हैं, IRB infra, HG infra, grill, GR infra, PNC infra limited. तो ये सब कंपनीज हैं। अगर मोदी सरकार इस प्रोजेक्ट में फुल प्रूफ आती है या नहीं आती तब भी रखना है, राइट, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर तो हमें चाहिए ही चाहिए। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि लोग एक चीज़ भूल जाते हैं, आप जो एनालाइजिंग में बता रहा हूँ, this is the very pure analysing of core analysis, कि एक एक्सपीरियंस प्लेयर हमेशा आपको चीज़ें बिल्कुल नीचे से लेकर से लेके ऊपर टॉप लेवल तक बताएगा, from bottom to top, right. तो समझेंगे रोड डेवलपमेंट में कब किस किस चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है। देखो, जहाँ रोड डेवलपमेंट होगी वहाँ वाटर सप्लाई भी चाहिए होगी हमें, वहाँ पे स्ट्रक्चर स्टील कंपनीज का भी काम होगा। तो अब हम समझेंगे, देखो अपला पोलो, जीटीएल इंडस्ट्री स्टील पाइप्स बनाती है, ठीक है, तो hitech pipes, right, Venus pipes, इस तरीके का रखना है। और ये सारे प्रोजेक्ट्स का लिंक्ड है एल एन टी से, क्योंकि एल एन टी इनको सबको स्ट्रक्चर वाइज करके सब प्रोडक्ट्स को यूज़ करके, कंपोनेंट्स को यूज़ करके इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करती है। वहीं पे टेलीकॉम वाले में इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने के लिए इंडस टावर और एच एफ सी एल का उपयोग किया जाएगा। तो आप लोगों को ऐसे पूरे सेक्टर का एनालाइजिंग करना है कि रोड कंस्ट्रक्शन बनाने के अलावा भी, रोड बनाने के अलावा भी हमें किन किन इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो इन सब चीज़ों से मार्केट में डिमांड बढ़ती है, राइट। तो ऐसे ही नेक्स्ट सेक्टर है मेरा पावर एंड रिन्यूएबल एनर्जी। तो पावर एंड रिन्यूएबल एनर्जी में अगर आप लोग देखोगे तो इंडियन गवर्नमेंट क्या कर रही है, मैसिव प्लान, मतलब एग्रेसिवली पावर प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाने में लगी हुई है। करंटली हमारी क्या है, 166 गीगाबाइट है और हमें एफ आई थर्टी तक हमें चाहिए 537 गीगावाट। तो इसमें क्या है, this would involve renewable energy capacity addition across your solar की वो सोलर के थ्रू भी करेगी, ये पूरी कंजप्शन को पूरा करने के लिए हाइड्रोजन के थ्रू भी करेगी, तो ये सब चीज़ें करेंगी, राइट। तो आप लोगों को एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि इस रिन्यूएबल एनर्जी से कौन-कौन से सेक्टर्स जुड़े हुए हैं, कौन-कौन से स्टॉक्स जुड़े हुए हैं, तो ये हमें समझना पड़ेगा। अभी इंडियन प्राइम मिनिस्टर लॉन्च प्रधानमंत्री सर्वोदय योजना, तो ये भी किया था। इस प्रोजेक्ट के अनुसार बहुत सारे घरों के ऊपर सोलर पैनल भी लगाए गए थे। आई फॉरगेट दी इंफॉर्मेशन कि कितने थे। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये पूरा प्रोजेक्ट करने के लिए हम लोगों को transformer, solar, inverter, cable, wires, battery, तो ये इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, स्मार्ट मीटर की। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि इन सब चीज़ों को पूरा करने के लिए किन किन कंपनीज़ का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें हम लोगों के लिए ट्रांसफार्मर बनाने वाली company, solar inverter, cable, battery, smart meter. देखो जो पावर का कंजप्शन करेंगे वो करेंगे Tata power, NTPC, power grid. तो इस तरह इस तरीके से आप लोगों को ध्यान रखना है। अब ये लोग जिन कंपोनेंट्स का इस्तेमाल करेंगे, जो transformer, solar, cable and wire, battery, smart battery, तो उसमें क्या है, ABB, Crompton power, CG power, Polycab, Hitech, Hitachi energy, KEI wires and cable, Siemens, Genius, Thermax. तो इस तरीके की कंपनीज पे नज़र रखनी है। ये ये कंपनियां ये ये कंपोनेंट्स बनाती हैं। ध्यान से सोचो, अगर रिन्यूएबल सेक्टर बढ़ेगा तो ये कंपनी भी तो बढ़ेंगी ना, ये कंपनी भी तो बढ़ेंगी। अरे ये वो कंपोनेंट्स बनाती हैं जिनके बिना ये काम असंभव है, जिसके बिना ये थोड़ा मुश्किल है काम करना और शायद पूरा ही मुश्किल है। तो ये चीज़ ध्यान रखना आपको, इस तरीके से आप लोगों को एनालाइजिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। इसके साथ साथ हमें लो मार्केट में और भी प्लेयर्स हैं जो कि solar and wind EPC company है, तो ये ध्यान रखना, इसमें स्टर्लिंग एंड विल्सन है, ओरिना पावर है, आइनॉक्स विंड है और वारी है। आप लोगों ने देखा होगा सडनली रिन्यूएबल एनर्जी वाले स्टॉक्स में मूवमेंट बहुत ज़्यादा आ गया, 300-400% से भी ऊपर आ गए हैं कुछ स्टॉक तो, स्पेशली ये वारी और स्टर्लिंग विंसन। तो मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यू हो चुके हैं ये स्टॉक्स, इनके ऊपर नज़र रखना है, इसमें भी पैसा नहीं लगाना till the government didn't clear anything, कि सब कुछ क्लियर ना कर दे। अभी कौन सा प्रोजेक्ट किसको मिलने वाला है ये इलेक्शन के बाद ही पता चलेगा, तो उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि किस तरीके से काम करना है इन स्टॉक्स को लेके। एक मैं डिटेल वीडियो भी बनाऊं, बताऊंगा कि कैसे कौन सा शेयर को पहचाना जाता है कि वो सस्ता है, कैसे पहचाना जाता है कि वो महंगा है, ठीक है। My favourite sector EV analysis, right. इसके बारे में मैं आप लोगों को एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ कि ये एक ऐसा उभरता हुआ सेक्टर है जिसमें लगभग थर्टी परसेंट की रैली हो चुकी है। मतलब अकॉर्डिंग टू दी प्लान, पूरा प्लान जो कि सौ परसेंट तक रैली होना है उसमें से थर्टी परसेंट हो गई है। But still something is fishy because इसमें प्लेयर्स बहुत है और यहाँ पे क्या है, जिस कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ये लोग चल रहे हैं उसमें सभी लोगों का योगदान होना बहुत जरूरी है, तभी उस वो प्रोजेक्ट को वो पूरा कर पाएंगे। तो चलिए समझते हैं, ठीक है। जो इंडियन लोग हैं उन सडनली उनका माइंड चेंज हो रहा है पेट्रोल डीजल से इलेक्ट्रिक कार की तरफ। बट बिगेस्ट चैलेंजिंग क्या है इन लोगों के लिए, ईवी, ईवी इंफ्रास्ट्रक्चर। इन लोगों ने क्या किया है, टारगेट किया है 2030 तक thirty percent of new vehicle sales करेंगे ईवी में। और इनका जो प्लान है वो क्या है, एट करोड़ इलेक्ट्रिक व्हीकल का प्लान है आगे 2030 तक कि इस तरीके से ये लोग करने वाले हैं, राइट। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, थर्टी नाइन लाख चार्जिंग स्टेशन चाहिए होंगे। अभी करंटली समझने की ज़रूरत है, करंटली क्या है, अभी हमारे पास एक स्टेशन 137 व्हीकल्स के ऊपर काम कर रहा है, मतलब लगभग फॉर एग्जांपल 130 लोग आप लगा लो, 130 लोग एक ही स्टेशन पर लाइन में खड़े हुए हैं, ये रेशो है अभी, राइट। तो हमें समझना पड़ेगा इस पूरे ईवी पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग कौन से स्टॉक चलेंगे, battery stock, auto stock, auto ancillaries, loan vehicle, NBFC, तो कौन-कौन से स्टॉक इससे जुड़े हैं ये समझते हैं, राइट। तो इसमें ईवी में most of the players two vehicle वाले हैं, महिंद्रा, टीवीएस, राइट। तो कुछ प्लेयर्स इसमें कॉमर्शियल भी हैं, Tata motor, Olectra, Ashok Leyland electric bus बनाते हैं। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे ये कंपोनेंट्स और ऑटो एंसिलरीज वाले कंपनियां, स्पेशली मैंने ये दो कंपनीज ही ली हैं जिनका मेन फोकस यहाँ पे जो हो रहा है, यहाँ पे जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो मोस्टली यहाँ पे आ रही हैं, राइट, यहाँ से आ रही हैं। तो इन, इन दोनों सेक्टरों के साथ कैसे जुड़ा हुआ है, एक आ, हमारा व्हीकल लोन वाला भी जुड़ा हुआ है, इसमें श्रीराम फाइनेंस वाली जो कंपनी है वो ज़्यादा बेनिफिट है, और चोला इन्वेस्टमेंट वाली है, ठीक है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है, देखो एक ही सेक्टर है लेकिन दो दो चीज़ें इससे इंटरलिंक हैं, तो हमें ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि कौन से सेक्टर से क्या है। ये वही है, व्हीकल बिके या ना बिके, कार बिके या ना बिके, उसका टायर और लेदर सीट बनाने वाला कंपनी का स्टॉक हमेशा बिकेगा। तो ये, ये एग्जाम्पल है, उसी चीज़ को लेके मैंने इसको ऐड किया है। ठीक है, तो चलिए दूसरी स्लाइड पर अब हम आते हैं डिफेंस, जो कि मोदी सरकार का स्पेशली डिफेंस के ऊपर क्यों फोकस है, क्योंकि फ्रांस इंडिया के लिए 33% का सप्लायर है, 13% का यूएस भी है। तो इंडिया जो है वो ग्लोबली 11% इसने, अ, 2018 से 2022 के, के बीच में इन्होंने इंपोर्ट किया है। बट सडनली इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि कुछ आइटम्स, 928 आइटम्स इन्होंने इंपोर्ट के लिए बैन कर दिए। तो इसका मेन बेनिफिट किसको होगा? जो मैन्युफैक्चर कंपनी होगी इंडिया की। तो आज अब हम समझते हैं किसको बेनिफिट होगा। इसमें कुछ स्टॉक्स मैंने ऐड नहीं किए हैं just because of few people is trying to copy this. मैं इसका एक फुल वर्जन लाऊंगा बट, अ, कुछ दिनों के लिए, तो आप वो इजीली देख लेना, वो उसको पासवर्ड प्रोटेक्टेड करूंगा मैं, ठीक है। तो उसके अंदर मैं पूरी डिटेल बताऊंगा कि कैसे डिफेंस एनालाइजिंग मैंने किया हुआ है। तो इसमें एच ए एल है। अब एच ए एल, अ, हेलीकॉप्टर से रिलेटेड भी कुछ सर्विसेज देता है, तो ऐसी कंपनीज भी बहुत हैं जो हेलीकॉप्टर को, इसको सर्विस, हेलीकॉप्टर की रिपेयरिंग सर्विस की देते हैं, ठीक है। यहाँ से B D L, B D L, अ, एच ए एल का कॉम्पिटिटर है, भारत फोर्ज, अ, एमटार और आपका बी ई एल और आपका बी ई एम एल। तो इन सब स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों को नज़र रखना है। डिफेंस सेक्टर में बेसिकली इन्हीं सब चीज़ों का के ऊपर आपको फोकस रखना है, राइट। ये चीज़ का आप, आप लोगों ने ध्यान रखना है। फिर हम आते हैं पीएसयू सेक्टर पे, last but not the least. PSU sector में क्यों पीएसयू सेक्टर ही रैली कर पाए हैं, प्राइवेट सेक्टर क्यों नहीं करे, और हम लोगों ने पीएसयू सेक्टर ही क्यों एनालाइज किया, तो ध्यान से समझना। रेलवे के जितने भी प्रोजेक्ट होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर के जितने भी प्रोजेक्ट होंगे, उनके 95% लोन्स पीएसयू बैंक से होते हैं, पहला पॉइंट। दूसरा, मोदी सरकार ने जो पीएसयू बैंक का एनपीए ज़्यादा हो रहे थे बैड लोन्स वगैरह की वजह से, उन सबको मर्ज करके एक बड़ा बैंक बनाया, राइट। तो यहाँ से हम लोगों को पता चलता है कि मोदी सरकार कितनी एग्रेसिवली काम करती जा रही है, राइट। तो ये चीज़, ये चीज़ से हमें समझना चाहिए। ऊपर से क्या है कि ये जो बैंक्स हैं मर्ज करने के बाद एक अच्छा फोकस से मार्केट में काम कर रही हैं, जो कि मैंने अभी आपको बताया कॉरपोरेट्स लोन की तरफ ध्यान नहीं है प्राइवेट बैंक का, इतनी प्राइवेट बैंक फंडिंग नहीं करती है कॉरपोरेट वालों को, लोगों को, तो इसलिए पीएसयू सेक्टर का ये ज़्यादा बढ़ रहा है। और पीएसयू सेक्टर में मैंने Union Bank, Canara Bank, Bank of Baroda और एसबीआई सेलेक्ट किया है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द लोन्स यहीं से होते हैं, इसलिए ये रीज़न है लास्ट फ्यू ईयर्स में पीएसयू सेक्टर बहुत तेज़ी से बूम कर रहा है, क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ से इंटरलिंक्ड हैं, कुछ चीज़ें मोदी जी से इंटरलिंक है। तो ये ध्यान रखना, जहाँ पे मोदी सरकार वहीं पे विकास, तो इस बात को ध्यान रखना गाइस। एक बात आप लोगों को बताना चाहूँगा जाते जाते, इस वीडियो को अच्छे ध्यान से समझना। कुछ टाइम के बाद मैं इसको प्राइवेट कर दूंगा, जस्ट बिकॉज ऑफ इसमें एक ऐसा रिजल्ट एनालाइजिंग का मेथड बताया है मैंने, जो कि मेरे investing की बुक, जो कि मैं अभी बुक लॉन्च करने वाला हूँ, उसके अंदर मेंशन है कि किस तरीके से अंडर वैल्यू स्टॉक्स को पकड़ा जाता है और इन्वेस्टमेंट के लिए किस स्टॉक्स को पकड़ा, सेलेक्ट किया जाता है, राइट। और ऐसी मोर वीडियो और मोर लॉजिक्स को जानने के लिए इन इजी वे कंसेप्ट में आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का ज्वाइन लिंक डाल दिया है, तो join it, enjoy it. Thank you so much. जय हिंद।